एक इंटीग्रल का क्वेश्चन है। अक्सर इस तरह के क्वेश्चन में उलझ जाते हैं और क्वेश्चन बड़ा अच्छा है और सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है देखिएगा, under root of cot x minus under root of tan x. वैसे अगर अकेला अंडर रूट tan x का कभी क्वेश्चन आ जाए तो ये एक बड़ा स्पेशल केस होता है, या अंडर रूट cot x का आ जाए, सिंगल क्वेश्चन आता तो इसके लिए tan x को आप टी स्क्वायर मानते हैं। पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा हटके, अगर आप इसका एलसीएम ले लेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन आप जल्दी कर सकते हैं। तो अगर मैं इसका एलसीएम लूं तो मुझे ऐसा कुछ मिलेगा, cos x minus sin x upon under root of sin x into cos x। जब sin cos में आप ब्रेक करेंगे तो रूट ये हो जाएगा अंडर रूट के अंदर ही cos upon under root sin, under root sin upon under root cos, और जब एलसीएम लेंगे तो फाइनली ये रिजल्ट आएगा। अब इसको भी अगर आप ध्यान दें तो अगर मैं टू का मल्टीप्लाई अगली स्टेप में कर लेता हूं, cos x minus sin x, आपने अगर अंडर रूट के अंदर इसे sin 2x लिखा तो एक तरह से टू भी डिवाइड हो जाएगा, तो आप इसे ऐसा लिख सकते हैं root two times of cos x minus sin x upon under root of sin two x। Integral में थोड़ा ध्यान रख के चलिए क्योंकि क्वेश्चन को करने का अप्रोच बहुत प्रॉपर लगेगा। तो रूट टू आएगा, पर रूट टू देखिए सभी में है। अब अगर ध्यान दें तो ये cos x minus sin x है और रूट के लिए कोई फॉर्मूला, डिनोमिनेटर के लिए कोई फॉर्मूला नहीं होता, तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं चाहे तो under root of sin x plus cos x का whole square minus one y, क्योंकि sin x plus cos x का अगर हम होल स्क्वायर ओपन करेंगे तो हमें मिलेगा sin square x plus cos square x plus two sin x cos x, तो एक तरह से मिलेगा one plus sine two x और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। अच्छा, अब इसका फायदा क्या हुआ कि अगर आप इसको टी मान लेते हैं तो ये इसका डिफरेंशिएशन देखिए साइन का कॉस और कॉस का माइनस साइन, तो एक तरह से मुझे अंडर रूट ऑफ कौन सा फॉर्मूला दिमाग में आना चाहिए तुरंत ही, हमारे हमें फॉर्मूला याद आना चाहिए under root of x square minus a square का, जो कि होता है log of x plus root of x square minus a square. तो अब क्योंकि मैं इसको टी मान रहा हूं तो मैं ऐसा लिख सकता हूं log of x, x मतलब ये पूरा, तो sin x plus cos x plus root of पूरा पूरा सेम रिजल्ट, तो रूट ऑफ पूरा सेम रिजल्ट तो मतलब रूट साइन टू एक्स वापस भी लिख सकते थे। और अगर आप ध्यान दें तो ऐसा एक ही ऑप्शन में है इस तरह का आंसर। अच्छा, इसमें माइनस हो गया, इसमें पाई बाई फोर हो गया, इसमें तो रूट ही है, तो ये एक ही ऑप्शन में, यानी अगर आप इंटीग्रल के हर टाइप को अच्छे से कंसेप्ट बना के पढ़ेंगे तो क्वेश्चन इजीली सॉल्व होगा।